Hello friends, welcome in this class Insanis Pro Biology. आज हम लेके आए हैं आपका गेट, जो आपका बीटी है, GATE BT biotechnology, biotechnology से रिलेटेड वीडियो। इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि इसकी तैयारी हम कैसे करें विदाउट कोचिंग और किस बुक को प्रीफर करें। I never says that कि आप कोई भी नोट्स को करें, किसी और के नोट्स को आप रीड करें। I will always says that कि फॉलो द स्टैंडर्ड बुक। मेहनत ज़रूर है शुरू में, क्योंकि उसको समझने के लिए, बट अगर आपने इस मेहनत से ओवरकम कर लिया तो कहीं भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आप बुक रीड कीजिए, बुक्स को समझने की कोशिश कीजिए, राइटर क्या कहना चाहता है उसको समझने की कोशिश कीजिए और फिर पी वाई क्यू को डिस्कस कीजिए। पी वाई क्यू कभी भी सेक्शन वाइज डिस्कस नहीं करना चाहिए, क्योंकि पेपर में आपका सेक्शन वाइज क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। वहाँ पे वो एक पूरा का पूरा पेपर में सारे सेक्शंस होते हैं। ऐसा नहीं है कि आपका GATE Exam में आप जा रहे हो, आपका हो रहा कि अच्छा हाँ पहला सेक्शन इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स का, दूसरा सेक्शन बायोलॉजी का, तीसरा मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का, ऐसा नहीं होता। वहाँ पे क्या होता है, पहला क्वेश्चन बायोलॉजी का, दूसरा मैथमेटिक्स का, तीसरा बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग का, चौथा आपका रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का। आपके ब्रेन को ऐसे आप ट्रेंड कीजिए जिससे कि आप किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे उस कंसेप्ट को स्विच कर सके, और उसके लिए सबसे अच्छा है ओरिजिनल पेपर, ओरिजिनल पीवाईक्यू को सॉल्व कीजिए, सॉर्टेड पीवाईक्यू नहीं। बुक कौन से रेफर करनी है मैं इसी वीडियो में आपको बताऊंगा। और हम ये देखते हैं कि बीटी से फ़ायदा क्या है। एक तो IISc में एडमिशन होता है, दूसरा आइजर में, तीसरा नाइजर में, और इससे आपको जॉब भी मिलता है। बायोटेक कंपनी जितनी भी है बायो इंडिया की, उसमें जॉब लगता है biotechnology बीटी गेट से। ये आपको पीएचडी में एडमिशन देने के लिए भी इम्पोर्टेंट है, तो ये आप टारगेट कर सकते हो। इसका जो पेपर पैटर्न है, यह भी पेपर पैटर्न दो भागों में बटा होता है, एक जनरल एप्टीट्यूड और दूसरा पार्ट इसका होता है सब्जेक्ट का।
सब्जेक्ट इसमें से 85 का होता है और जनरल एप्टीट्यूड 15 का होता है। जनरल एप्टीट्यूड आपको Insanis Pro Biology तैयार करा रहा है पीवाईक्यू के थ्रू, और ये आपको खुद ही सॉल्व करनी है। जिसमें से अगर आप बायोटेक की तैयारी कर रहे हैं तो हैदराबाद एचसीयू के पेपर्स को आप देख सकते हैं, या TIFR में जो क्वेश्चन पेपर मैंने डिस्कस किए हैं उसके कंसेप्ट को समझ सकते हैं, क्योंकि आप याद रखिए कंसेप्ट रिपीट होता है, क्वेश्चन नहीं। आपका कंसेप्ट हमेशा रिपीट होगा, क्वेश्चन रिपीट नहीं होगा। तो आप कंसेप्ट को समझने के लिए पीवाईक्यू देख सकते हैं। वो पीवाईक्यू किसी भी जगह से हो सकता है, चाहे TIFR का हो सकता है, IIT-JAM का हो सकता है, GATE का हो सकता है, या TIFR HCU का हो सकता है, DU का हो सकता है, या CSIR-NET का हो सकता है। कहीं से भी आपको क्वेश्चन मिलना चाहिए, उस क्वेश्चन में वो कंसेप्ट लगना चाहिए। That's it. अगर आप इसके सिलेबस की बात करोगे तो इसका सिलेबस 7 सेक्शन में बटा हुआ है। पहला इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स है। इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में अलजेब्रा, ज्योमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री ये सब है, इंटीग्रेशन, कैलकुलस है। तो इसके लिए आप एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ के मैथमेटिक्स को फॉलो कर सकते हो। दूसरा सेक्शन में जनरल बायोलॉजी पूछा जाता है। तीसरा में फंडामेंटल्स ऑफ बायोलॉजिकल नहीं, genetics, cellular and molecular biology. Fourth में fundamental of biological engineering. Fifth में bio process engineering and process biotechnology. Six में प्लांट एनिमल माइक्रोबियल biotechnology और सेवन में recombinant DNA technology, other tools in in biotechnology. ये 7 सेक्शन में आपका सिलेबस बटा हुआ है और इस 7 सेक्शन में से एक सेक्शन आपको ट्वेल्थ से करनी है मैथमेटिक्स से। देखिए ध्यान रखिए, बायोलॉजी वाले को इस बात का बड़ा टेंशन होता है कि मुझे मैथ नहीं आती। जो भी एग्जाम आपके साथ दे रहे हैं ना, उनको भी मैथ नहीं आती। तो जितनी मैथ आप पॉसिबल है उतना करिए ना, आपको ज़्यादा थोड़ी करना है। आपको हार्ड कोर मैथमेटिक्स का पेपर थोड़ी देने जा रहे हो, जितना पॉसिबल है उतना करिए, खत्म। इंपॉर्टेंट बुक एक तो एनसीईआरटी मैथमेटिक्स को पढ़िए। रीज़न देख, हम एक आपको बात बताएं, मैथमेटिक्स पढ़ना ज़रूरी है। किस लिए ज़रूरी है ये हम आपको बता दें। मैथमेटिक्स पढ़ने से आप के दिमाग लॉजिक रीजनिंग करने की ताकत बढ़ेगी, क्योंकि मैथमेटिक्स आपको जो है डाटा को इंटरप्रेट करना सिखाता है, आपके डाटा को वो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन सिखाता है। जनरल बायोलॉजी जो है वो कैम्बेल बायोलॉजी से आप पढ़ सकते हो, कैम्बेल की बायोलॉजी की बुक आती है उससे पढ़ सकते हो, कंसेप्ट ऑफ कनेक्शन नाम से। बायोटेक में biotechnology, बायोकेमिस्ट्री, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी ये सब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर, इंपॉर्टेंट रूप में पार्टिसिपेट करता है, तो इसलिए आप बायोकेमिस्ट्री लेनिंजर की बुक से रिफर कर सकते हो।
बायोकेमिस्ट्री और molecular biology Walker, Wilson and Walker की बुक है, ये टेक्निक की बुक है, इससे आप रिफर, रिफर कर सकते हो। और biotechnology ग्लिक की बुक है या टी ए ब्राउन, दोनों में से कोई एक। अगर आपको biotechnology पहले से आती है तो आप ग्लिक करें, अगर नहीं आती है तो आप टी ए ब्राउन को पहले पढ़ें। बहुत छोटी बुक है टी ए ब्राउन, बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा, 15 दिन में ये ख़त्म हो जाता है। तो आप टी ए ब्राउन के बाद स्विच करें। और अगर आपको पार्ट टाइम पढ़ना है और अनसक्सेस नहीं होना है फर्स्ट अटैम्प्ट में, तो आप जीन 12 बुक लेवाइंस की पढ़िए। लेवाइंस का gene 12 book is the most important book for the biotechnology, क्योंकि biotechnology आप यूज़ ही करते हो डीएनए पे, रिकॉम्बिनेंट डीएनए बना के, उसमें टेक्निक लगा के। टेक्निक कहाँ लगाओगे? मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में लगाओगे ना। मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में लगाओगे तो मॉलिक्यूल के साथ टेक्निक लगाओगे तो उसकी बायोकेमिस्ट्री आनी चाहिए ना। उसी रिफर में मैंने कहा है बायोलॉजी, कैम्बेल बायोलॉजी मैंने क्यों रिफर करी? क्योंकि कैम्बेल बायोलॉजी आपको बायोलॉजी में क्या पढ़ना है ये बताएगा। इस तरह से आप आगे प्रोसीड कर सकते हो। हमारा चैनल अगर आपको थोड़ा भी सपोर्ट कर रहा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने जूनियर और अपने सीनियर को रिफर कीजिए, क्योंकि ये चैनल अब तो एक मॉक इंटरव्यू भी अरेंज करेगा जिससे कि बच्चे को मॉक इंटरव्यू की प्रैक्टिस हो सके। हम यहाँ पे कोई भी आपसे एक्सपीरियंस शेयर नहीं करेंगे, क्योंकि मेरे एक्सपीरियंस से आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, बल्कि मैं अपने एक्सपीरियंस से आपके जो आपकी कमी है ना उसको दूर करूँ तो फ़ायदा आपको होगा। Due to this reason I never start to sharing my experience with the persons. मेरे एक्सपीरियंस है, हम मैंने क्या पढ़ा, कैसे पढ़ा, ये मैटर करता है, क्या पढ़ा ये मैटर नहीं करता। कैसे पढ़ा जिससे कि मैं सक्सेस हो रहा हूँ ये मैटर कर रहा है। थोड़ा विश्वास रखिए, आपको फ़ायदा होगा। Thank you for watching this video.